Welcome to Nand Kishore classes. आज हम पढ़ने जा रहे हैं दो फ्रैक्शन या दो से ज़्यादा फ्रैक्शंस में एडिशन और सब्ट्रैक्शन। इस कंसेप्ट में अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं क्योंकि इसमें एलसीएम यूज होता है। तो एक तो आज हम इस कंसेप्ट को पढ़ेंगे, बेसिक मेथड पढ़ेंगे कि कैसे हम फ्रैक्शंस को ऐड कर सकते हैं या फिर सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा हम इसका एक आसान मेथड भी पढ़ेंगे कि अगर हमें बेसिक में कंफ्यूजन हो तो कैसे आसान ट्रिक यूज करके इन क्वेश्चंस को किया जा सकता है। तो चलिए पहले बेसिक कंसेप्ट की शुरुआत करेंगे। बेसिक कंसेप्ट सबसे पहले देखिए, मान लीजिए हमें two by three plus one by six start करते हैं बिल्कुल बेसिक से। मान लीजिए इनको ऐड करना है, इनको ऐड कैसे करते हैं इसे ध्यान से समझना है। सबसे पहला काम क्या होता है, सीधा ही ऐड नहीं कर देते। सबसे पहले क्या करना होता है, दोनों जो नीचे टर्म्स हैं यानी कि दोनों जो डिनोमिनेटर्स हैं, हमें उन दोनों डिनोमिनेटर्स का क्या लेना होता है, एलसीएम लेना होता है। अब थ्री और सिक्स का एलसीएम क्या होगा, इसके निकालने के कई तरीके हैं। मेन बात क्या है, सबसे बेसिक आपको ये मेथड करवाया हुआ है थ्री और सिक्स का। जैसे टू के टेबल में सिक्स जाएगा थ्री ज़र और थ्री के टेबल में one is one, then two multiply three LCM क्या आएगा, सिक्स आएगा। बेसिक मेथड एक ये है जिसमें आप एलसीएम सिक्स निकाल सकते हैं। नंबर टू, एलसीएम का मतलब क्या होता है? एलसीएम होता है लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, छोटी से छोटी ऐसी वैल्यू जो दोनों ही टेबल्स में आए, ठीक है, यानी कि थ्री के टेबल में भी आए, सिक्स के टेबल में भी आए। तो देखो इस यहां पर इसका आसान मेथड क्या है, आप ये देखो कि जो दो वैल्यूज हैं इनमें से बड़ी वैल्यू कौन सी है, बड़ी वैल्यू सिक्स है। अब ये सिक्स सिक्स के टेबल में तो आएगा ही आएगा, क्या ये छोटी वाली जो वैल्यू है उसके टेबल में आता है? बिल्कुल आता है, सिक्स तो थ्री के टेबल में भी आता है। तो बस सबसे बेसिक मेथड क्या है, जिन दो वैल्यूज का आपने एलसीएम निकालना है उनमें से पहले सर्च करो कि बड़ी कौन सी है, और अगर बड़ी वाली जो वैल्यू है छोटे वाले के टेबल में आ रही है तो बस वही एलसीएम होता है। यानी कि हम डायरेक्टली भी लिख सकते थे कि थ्री और सिक्स का एलसीएम क्या होता है, सिक्स। तो पहला स्टेप क्या होता है, हमें एलसीएम लेना। तो एलसीएम ले लिया सिक्स हमने। इसके बाद क्या करना होता है, इस थ्री के साथ सिक्स को डिवाइड करना है। क्या करना है, थ्री के साथ सिक्स को डिवाइड करना है जी। जैसे कि थ्री, अगर सिक्स को थ्री से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, टू आएगा। सिक्स को थ्री से डिवाइड करेंगे तो टू आएगा। या तो ऐसे याद रख लीजिए, या फिर थ्री के टेबल में सिक्स कितने जार आता है, थ्री टू जार सिक्स। तो ये जो टू आएगा, पहली बात तो ऐसे याद रखो, सिक्स जो है ये डिवाइड करें अगर थ्री से, थ्री टू जार सिक्स, तो क्या आता है, टू। तो ये जो टू आ गया है, इस टू को इस टू से मल्टीप्लाई करना है। टू टू जार क्या होता है, फोर। तो यहां पर आएगा फोर, मल्टीप्लाई करके आएगा। नंबर टू, फिर बीच में प्लस का निशान है, प्लस का निशान लगाइए। अब ये सिक्स, ये भी सिक्स, सिक्स के टेबल में सिक्स आएगा वन जार, राइट। या मैं ये कहूं इस सिक्स को अगर आप इस सिक्स से डिवाइड करेंगे तो काट के क्या आएगा? वन आएगा। यानी कि इस वन को अगर इस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन, फोर प्लस वन किया तो आंसर क्या आया? फाइव बाय सिक्स। ये बेसिक मेथड है, इस मेथड को अच्छे से समझना है, प्रैक्टिस करना है। एक क्वेश्चन और करेंगे अभी इस बेसिक मेथड का, फिर इसी का शॉर्टकट भी करेंगे। ये देखते हैं, एक एग्जांपल और लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास है one by two plus three by four. Simple examples ले रहे हैं अभी, फिर और डिफिकल्ट भी लेंगे। अभी देखो यहां पे जो सीखा हमने थ्री और सिक्स का एलसीएम क्या होता है? सिक्स। अब यहां पे मुझे एलसीएम निकाल के देखने की जरूरत नहीं है, मैंने देखा एक टू है एक फोर है, दोनों में से बड़ी वैल्यू फोर। अब फोर जो है टू के टेबल में आता है, बिल्कुल आता है, तो बस इसका एलसीएम क्या होगा जी? फोर होगा। पहली चीज तो ये समझ आई। अब देखो टू के टेबल में फोर आता है कि नहीं आता? आता है। कैसे आता है? Two twos are four, right? Two twos are four. तो टू के टेबल में मैंने फोर चेक करना था, कितने जार आता है? टू जार। तो ये जो टू है या तो ऐसे निकाल लो या फिर इस फोर को टू से डिवाइड करो, टू आता है, जैसे मर्जी समझिए। तो ये जो टू आया ना हमारे पास, या ये समझ लो या ये वाला, इस टू को वन से किया तो क्या आएगा? टू आएगा। फोर वन जार फोर, तो वन ही आया ना, उस वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे सेम रहेगा थ्री, यानी कि इसका आंसर क्या आएगा? फाइव बाय फोर आएगा। ध्यान से देख लीजिए स्क्रीन पे आपके सामने है। तो ये दो आंसर्स हमारे पास आए। अब एक मेथड तो ये है कि जो हमें समझना था कि कैसे एलसीएम लेके आंसर्स निकालते हैं। अब अगर एलसीएम लेना मुश्किल लगे, मान लीजिए इसी क्वेश्चन की बात करूं मैं, one by two plus three by four, let's suppose same question की बात करते हैं। Butterfly Method बोलते हैं, जो मैं शॉर्टकट की बात कर रहा था, Butterfly Method बोलते हैं। वो कैसे इंप्लीमेंट करना है देखिए ध्यान से। क्या करना होता है, नीचे वाली दोनों वैल्यूज को मल्टीप्लाई कर दो और नीचे लिख दो। टू को फोर से मल्टीप्लाई किया, टू मल्टीप्लाई फोर, और इस फोर को इस वन से मल्टीप्लाई कर दो, फोर को वन से मल्टीप्लाई कर दो, चलो लिख देते हैं यहां पर, बीच में प्लस का निशान है, फिर इस टू को थ्री से कर दो, सीधा क्रॉस मल्टीप्लाई, नीचे वाली दोनों आपस में मल्टीप्लाई, ऊपर ये फोर इस वन से मल्टीप्लाई कर दो, इस टू को इस थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, आंसर सेम आएगा। फोर वन ज़ार फोर, थ्री टू ज़ार सिक्स, नीचे है एट, यानी टेन बाई एट, टू के टेबल में काटोगे तो फाइव बाई फोर। देखो सेम आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा हमारा, बिल्कुल सेम आंसर आ रहा है। अब इसके बाद देखिए, मान लीजिए मेरे पास, मैं इस क्वेश्चन की बात करता हूं, अभी जो हमने ये किया था इसी को भी तो इस मेथड से करके देखते हैं। Butterfly Method बोलते हैं। थ्री और सिक्स को आपस में मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स को टू से कर दो, और इस थ्री को वन से कर दो। देखो बिल्कुल आंसर सेम आएगा, twelve plus three upon eighteen यानी कि फिफ्टीन बाई एटीन, थ्री के टेबल पे काट दीजिए, यानी कि आपका आंसर क्या आएगा, फाइव बाई सिक्स आएगा। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से समझ आ रहा होगा। अभी चलिए, अभी तो हमने टू टर्म्स लिए हैं, अगर ज्यादा हो तो ज्यादा में भी मैं पहले एक बेसिक करवाता हूं जो अभी हमने कवर नहीं किया था। मान लीजिए डिनोमिनेटर ही सेम हो, जैसे one by two plus three by two plus seven by two, let's suppose सभी में डिनोमिनेटर सेम है, फिर तो एलसीएम की कोई दिक्कत ही नहीं है ना। जब डिनोमिनेटर सेम है टू टू टू, इनका एलसीएम देखो टू ही होगा, और टू के टेबल में टू कितने जार आता है, वन जार, टू वन jar to, to one jar to, to one jar to, सारे वन ही आने वाले हैं, तो ऊपर वाले सीधा ऐड ही हो जाएंगे, one plus three plus seven, तो आंसर कितना आएगा, seven plus three ten, ten plus one eleven, तो इलेवन बाई टू आंसर आएगा। यानी कि अगर डिनोमिनेटर सेम हो फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, फिर तो हम सीधा ही कर सकते हैं, राइट। अभी बीच में मान लीजिए हमारे पास यहां पर आ जाता one by two plus three by four minus seven by eight. अब देखिए ऐसा क्वेश्चन आता तो क्या करते हैं हम, यहां पर भी एलसीएम लेना पड़ेगा, नो डाउट एलसीएम लेना है, लेकिन एलसीएम लेने का आपको तरीका बताया था। तीन वैल्यूज है ना, तीनों चेक करो, तीनों में सबसे बड़ी कौन सी है, एट, सबसे बड़ी वैल्यू एट है। अब चेक करो क्या एट टू के टेबल में आता है, बिल्कुल आता है। क्या एट फोर के टेबल में आता है, बिल्कुल आता है। अगर बड़ी वैल्यू बाकी सभी के टेबल्स में आती है तो बस वही बड़ी वैल्यू क्या होती है, एलसीएम होती है, निकालने की जरूरत नहीं होती। अगर आप इसको निकाल के देखेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आंसर यही आएगा। करके देखिए टू के टेबल में वन टू फोर, फिर टू के टेबल में, फिर टू के टेबल में, देखो तीन बार टू आया ना, तो two into two into two eight, तो यही आने वाला था। अब देखिए two four jar eight, two four jar eight, four आया हमारे पास, उस फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, four one jar four, four two jar eight, two पे फोकस रखो, टू को थ्री से मल्टीप्लाई करना है, two three jar six, eight one jar eight. अगर ये दोनों सेम हो तो ऊपर वाली वैल्यू एज it is आ जाती है, seven plus four ten, ten में से सेवन माइनस करोगे थ्री, यानी कि आंसर क्या आएगा, थ्री बाई एट आएगा। चलिए और कुछ एग्जांपल्स करते हैं, इस तरह के क्वेश्चंस करते हैं जो कि अक्सर बच्चों को मुश्किल लगते हैं लेकिन बहुत आसान होते हैं, फ्रैक्शंस को ऐड करना, सब्ट्रैक्ट करना। चलिए देखते हैं। मान लीजिए हमारे पास ऐसा होता one by three plus seven by मान लीजिए इलेवन। अब देखो यहां पर थ्री और इलेवन का एलसीएम लेना है, यहां पे लगेगा ही Butterfly Method, कंफ्यूज ही नहीं होना, क्योंकि यहां पर देखो थ्री और इलेवन का एलसीएम क्या होगा, थ्री और इलेवन दोनों ही कोई ऐसा प्राइम नंबर्स हैं, इनमें कुछ कॉमन ही नहीं है। थ्री और इलेवन का आप एलसीएम लोगे तो थर्टी थ्री आएगा, आप ऐसे लगा के देखेंगे तो क्या होगा, थ्री वन ज़ार थ्री, इलेवन एज it is, फिर इलेवन के टेबल पे करेंगे तो इलेवन थ्री ज़ार थर्टी थ्री एलसीएम। तो हमारे Butterfly Method भी तो यही कह रहा था, इलेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करें थर्टी थ्री आ जाएगा। तो बस इसमें तो सीधा ही आ जाएगा, इलेवन को वन से मल्टीप्लाई किया इलेवन, थ्री को सेवन से मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी वन। अब देखिए हमने यहां पर Butterfly Method लगाया ना, अभी मैं अगर इसी को आपको दूसरे तरीके से भी बताऊं कि थर्टी थ्री एलसीएम लिया, थ्री के टेबल में थर्टी थ्री आएगा, इलेवन ज़ार, इलेवन पे फोकस रखना है, इलेवन को वन से मल्टीप्लाई किया इलेवन, इलेवन के टेबल में थर्टी थ्री आएगा, थ्री ज़ार, थ्री पे फोकस रखा, थ्री को सेवन से मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी वन। तो आंसर देखते हैं क्या आता है, यहां पर one plus one two, two plus one three, thirty two by thirty three, और इधर भी कितना आएगा same thirty two by thirty three. तो जैसे आपको याद रहे, जिस मेथड से याद रहे वैसे याद रखिए, लेकिन कंसेप्ट में प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं। चलिए देखते हैं, मान लीजिए ये क्वेश्चन है हमारे पास two by five plus three by ten minus four by fifteen. अब सबसे पहले तो यहां पे हमें एलसीएम लेना है। एलसीएम मतलब ऐसी वैल्यू, छोटी से छोटी ऐसी वैल्यू जो इन सब के टेबल में आए। तो ऐसी वैल्यू कौन सी हो सकती है जो सोच के नजर आ रहा है थर्टी, क्योंकि फिफ्टीन टू ज़ार थर्टी, टेन थ्री ज़ार थर्टी, फाइव सिक्स ज़ार थर्टी। लेकिन एलसीएम हमने निकालना भी सीखा हुआ है, हम एलसीएम सॉल्व करके देख लेते हैं। फाइव टेन फिफ्टीन देखते हैं। चलिए पहले टू के टेबल में, जो हमें छोटी क्लासेस में सीखा है, टू के टेबल में फाइव ज़ार की लोएस्ट वैल्यू से शुरू करें, फिर थ्री से, तो थ्री के टेबल में फिफ्टीन आता है और फिर फाइव के टेबल में। चलिए इनकी प्रोडक्ट करेंगे तो क्या आएगा, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, फिफ्टीन टू ज़ार थर्टी। तो एलसीएम हमारा कितना आया जी, थर्टी आया। अब इसके बाद क्या करेंगे, फाइव के टेबल में थर्टी आता है सिक्स हजार, राइट, सिक्स पे फोकस किया, सिक्स को टू से मल्टीप्लाई किया, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व प्लस टेन के टेबल में थर्टी, टेन के टेबल में थर्टी क्या आएगा, थ्री ज़ार, थ्री को थ्री से करेंगे नाइन माइनस फिफ्टीन के टेबल में थर्टी, टू ज़ार, टू पे फोकस करना है, टू इंटू फोर एट। अभी देखते हैं ट्वेल्व प्लस नाइन कितना होगा, ट्वेंटी वन, माइनस करेंगे क्या, एट ओवर थर्टी। अब हमें ट्वेंटी वन में से सिर्फ एट माइनस करना है। ट्वेंटी वन में से एट माइनस करेंगे तो क्या आएगा, थर्टीन, और आंसर क्या आएगा, thirteen by thirty. I hope ये क्वेश्चन भी आपको अब समझ आ गया होगा। तो आज हमने फ्रैक्शंस को ऐड करना सीखा, सब्ट्रैक्ट करना सीखा, दो फ्रैक्शन हो चाहे तीन फ्रैक्शन हो, और इसके अलावा हमने एक मेथड Butterfly Method भी किया जिसमें अगर हमें एलसीएम लेके करने में मुश्किल आ रही हो तो डायरेक्ट डिनोमिनेटर्स को मल्टीप्लाई करके किया जा सकता है। I hope ये कंसेप्ट आपको समझ आ गया होगा, और अगर आपको अच्छे से ये लेक्चर समझ आया है और लेक्चर पसंद भी आया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you so much.